Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपके लिए मल्टी कलर में बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ और बहुत ही आसान है ये बनाने में। आप इसको देखिए टू कलर में भी बना सकते हो तो मल्टी कलर में भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हो। बहुत ही प्यारा लगता है डिज़ाइन, आप किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर इसको बना सकते हो। इससे मैं आगे आपको थंब सॉक्स बताऊंगी जिसके ऊपर मैं डिजाइन बनाऊंगी, वो आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो आप इस डिजाइन को ध्यान से देखिएगा, आप किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर इसको डाल सकते हो, बच्चों की स्वेटर पर भी डाल सकते हो। मैं ये थंब सॉक्स पर डालने वाली हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये जो डिजाइन है हमारा, इसको बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे रखनी है या इवन नंबर में फंदे रखने हैं। जैसे दो चार छह इस तरह से फंदे रखने हैं। मैंने यहाँ पर बारह फंदे लगाए हैं, ट्वेल्व स्टिचेस मैंने यहाँ पर लगाए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहली रो सीधी तरफ से, रो वन Right side से, पहली ही रो में देखिए हमने धागा चेंज करना है। जब हम सीधी तरफ से पहली रो धागा हम चेंज करेंगे, इस तरह से हम पहले धागा चेंज करेंगे और पहले फंदे को देखिए सीधा बना लेंगे। धागे को चेंज किया और पहला फंदा हमने सीधा बना लिया। रेड कलर का धागा मैंने यहाँ पर लगाया। अब उसके बाद देखिए क्या करेंगे, एक फंदा हम slip करेंगे, फिर आगे दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं इसी कलर के धागे से देखिए। और ये slip स्टिच पैटर्न है, इसमें हम डबल धागा चलाने की हमें जरूरत नहीं है। दो फंदे सीधे बनाए, ये देखिए दो फंदे सीधे बनाए। अब ये जो शुरू का एक फंदा है इसको छोड़कर यहां से यहां तक हम रिपीट करेंगे। एक फंदा slip करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन और ये टू। एक फंदा slip करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू। एक फंदा slip करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। सारी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचेगा, इसको हमने सीधा बना लेना। अब रो टू पर आ जाइए, wrong side से दूसरी रो उल्टी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा उल्टा उतारा, पहला फंदा हमने उल्टा उतार लिया। अब यहां पर देखिए जो फंदा हम slip कर रहे थे, ग्रीन कलर का फंदा जो हमने slip किया था, इसको हमने यहाँ पर slip करना है। एक फंदा हम slip करेंगे, धागा पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब दो फंदे सीधे बनाएंगे। रेड कलर के फंदे हमने सीधे बना लेने हैं, दो फंदे। अब यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे। देखिए ये जो शुरू का एक फंदा है इसको छोड़कर यही हम रिपीट करेंगे, तीन फंदे। एक फंदा slip करेंगे, धागा अपनी तरफ लाके धागा पीछे ले जाएंगे और दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। मतलब देखिए ये हमने Right side से भी सीधे बनाए थे दो फंदे, तो हमने wrong side से भी ये दो फंदे सीधे बनाने हैं। धागा अपनी तरफ, एक फंदा slip करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो देखिए सारी रो में हमने बस यही रिपीट करते जाना है। लास्ट में देखिए इस फंदे को हम slip करेंगे और लास्ट के फंदे को हमने उल्टा बना लेना। तो अब रो थ्री पर आ जाइए Right side से, थर्ड रो सीधी तरफ से। तो इसमें हम फिर से धागा चेंज करेंगे। यहाँ पर हम दूसरा कलर ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर मैं ग्रे कलर का धागा लगा रही हूँ, आप कोई भी कलर यूज कर सकते हो। तो इसमें देखिए पहले फंदे को हमने सीधा बना लेना है। पहला फंदा हमने यहाँ पर सीधा बना लिया, धागा चेंज किया और पहला फंदा सीधा बना लिया। अब देखिए पहली रो में हमने ग्रीन कलर का फंदा slip किया था, इस बार हमने इसको सीधा बनाना है। एक फंदा सीधा बनाएंगे, इसके साथ एक और फंदा हम सीधा बनाएंगे। यहाँ पर दो फंदे हमने सीधे बना लिए और एक फंदा slip करेंगे। इस बार हम रेड कलर का फंदा slip करेंगे। अब यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे। ये देखिए ये वो वाला फंदा है जो slip किया था, इसको हमने यहाँ पर सीधा बनाना है, एक और इसके साथ दूसरा और फंदा, दो फंदे सीधे बनाए और फिर एक फंदा slip करेंगे। यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे। बस ध्यान आपको वो रखना है कि slip किए हुआ जो पहली रो में हमने slip किया था फंदा, उसको हम देखिए यहाँ पर Bunai करेंगे, एक इसको Bunai करेंगे और इसके साथ दूसरे आगे वाला भी Bunai करेंगे, फिर एक फंदा slip करेंगे। सारी रो आपने इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए ये दोनों फंदे आपने सीधे बना लेने हैं। अब रो फोर पर आ जाइए, Wrong side से फोर्थ रो उल्टी तरफ से। तो अब इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा उल्टा उतारा, अब धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा slip करेंगे जो पिछली रो में slip किया था, धागा पीछे ले जाएंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। जो फंदे हमने देखिए Right side से सीधे बनाए थे उनको हम सीधे ही बनाएंगे और जो फंदे हमने slip किए थे उनको हमने slip ही करना है। इसी तरह से हमारा ये design चलता जाएगा। दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, और धागा अपनी तरफ करके एक फंदा slip करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बनाएंगे और एक फंदा slip करेंगे। तो सारी रो आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में आपके पास एक फंदा बचेगा, इसको आपने उल्टा बना। तो अब आ जाइए रो फाइव पर, Right side से पांचवी रो सीधी तरफ से। तो इसमें हम देखिए अपना वही कलर चलाएंगे जो कलर हमने पहले चलाया था, मतलब ग्रीन कलर से। तो ग्रीन कलर से हम ये पूरी रो सीधी बना लेंगे। इसमें सारे फंदे हमने सीधे बना करके कंप्लीट कर लेना है इस रो फिफ्थ को। ग्रीन कलर से मैं सारी रो को सीधा सीधा बना करके कंप्लीट कर लूंगी। अब रो सिक्स पर आ जाइए Wrong side से छठी रो उल्टी तरफ से। तो इसको हमने उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना है। इस रो को पूरा हमने उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना है। तो अब देखिए छह रो बनाने के बाद हमारा design भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब इसमें आपको बिल्कुल हल्का सा design दिख रहा होगा। अब देखिए जैसे जैसे हम इस design को बनाते जाएंगे वैसे वैसे देखिए हमारा ये design कुछ इस तरह से बनता जाएगा। Design बहुत ही प्रिटी बन रहा है, ये देखिए।
तो यही छह रो हम बनाते जाएंगे। ये मैं आपके आपको इसकी बहुत ही ब्यूटीफुल सी जो हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएंगे सॉक्स वो आपके लिए बताऊंगी। अंगूठे वाली जो सॉक्स होती है लेडीज़ वो आपको इसके ऊपर बताऊंगी, तो इसलिए आप पहले इस डिज़ाइन को सीख लीजिए। ये देखिए, सो कैसा लगा डिज़ाइन प्लीज़ एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।